तो अब बात करेंगे Limits of Trigonometric Functions. तो limit of sine x upon x, x tending to 0 is 1, and so are limit of x tending to 0 x upon sin x, ऐसे ही x into cosec x, sin inverse x upon x और x upon sin inverse x। तो इन सब की जो वैल्यू है वो 1 ही होती है। और इनफैक्ट अगर आप और सोचें तो limit of x tending to 0 tan x over x भी 1 होती है, और limit of x tending to 0 x over tan x ये भी 1 होती है। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट Limits हैं, ये आपको हर वक्त याद होनी चाहिए। अगर ये आपको याद नहीं है तो फिर आप कुछ नहीं कर पाओगे, पक्की बात है। अच्छा जी, limit of sine x tending to 0 sine x upon x, चलो जरा सा इसका प्रूफ देख लें हम। तो ये क्या है, जीरो बाई जीरो फॉर्म है, और जब जीरो बाई जीरो फॉर्म होती है तो हमारा LHOSPITAL अप्लाई हो जाता है जी। कर दो अप्लाई, तो limit x tending to 0 sine x का हो जाएगा कॉस एक्स और एक्स का हो जाएगा 1, और कॉस 0 होता है आपका 1। तो ये आपका आंसर आ गया। बिल्कुल ऐसे ही बाकी सब भी हो जाएंगे जी। ठीक है, तो अब जरा क्विकली कुछ चीजें देख लेते हैं, है ना। अब मान लीजिए आपको क्वेश्चन ऐसा दिया हो, limit x tending to 0 sine three x over x, तो इसकी वैल्यू आप क्या निकालोगे, कैसे करोगे? हमारा क्वेश्चन था ये, ठीक है। अच्छा, अब लिमिट ध्यान करो, साइन एक्स ओवर एक्स होना चाहिए। तो बेसिकली अगर यहाँ पे एक्स की जगह थ्री एक्स है तो यहाँ पे भी थ्री एक्स ही होना चाहिए। अब थ्री जबरदस्ती आ गया भाई, तो इसको उठा के क्या करूं, इसको उठा के एक थ्री यहां पे आया तो एक थ्री से डिवाइड कर दिया और ये थ्री पहुंच जाएगा ऊपर। तो इसका मतलब हमारा जो क्वेश्चन हो गया वो limit x tending to 0 sine three x over three x, और ये थ्री ऑलरेडी है, इसकी वैल्यू, इस चीज की वैल्यू हो गई 1, तो आपके पास आंसर आ गया 3। क्लियर है जी? तो मान लीजिए मैं आपको ऐसा क्वेश्चन दे दूं, limit x tending to 0 sine of five x over sine of two x, तो इसका क्या करोगे बताओ?
तो हमारा सबसे पहले काम क्या होगा कि भाई इसको अपनी स्टैंडर्ड फॉर्म में बनाने की कोशिश करें। तो स्टैंडर्ड फॉर्म बनने के लिए क्या चाहिए भाई, x tending to zero sine five x है तो नीचे मुझे फाइव एक्स चाहिए। अब फाइव एक्स था नहीं, जबरदस्ती लाया, उठा के मल्टीप्लाई कर दिया। ऐसे ही यहाँ पे नीचे डिनोमिनेटर में साइन टू एक्स है, इन भाई साहब को भी सेटिस्फाई करने के लिए मुझे टू एक्स चाहिए तो टू एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये x और ये x तो कैंसिल हो गए जी, और जब लिमिट अलग अलग अगर अप्लाई कर दूं तो ये है हमारा वन देगा और ये भी वन देगा। इसका मतलब हमारा जो आंसर आएगा वो फाइव बाई टू आ जाएगा भाई। अच्छा जी, अब जरा एक चीज देखना, ये मैंने तीन ग्राफ बनाए हैं, ठीक है। ये y is equal to sine x का है, ये लाइन जो है y is equal to x की होती है, है ना, और ये y is equal to tan x का ग्राफ है, ठीक। अब जरा एक चीज देखो, जब x जो है, यहाँ पे तो x ही चल रहा है ऑब्वियसली बात है ना, तो जब x जब ग्रेटर देन जीरो है तो हमारा ग्राफ हमें क्या कह रहा है कि भाई tan x जो है वो x से ग्रेटर है और sin x उससे ग्रेटर है। ऐसा कह रहा है कि नहीं कह रहा है बताओ जी। ठीक, अब अगर मैं इसको x से डिवाइड कर दूं तो क्या कहेगा, इसका मतलब ये हो जाएगा कि tan x over x is greater than one और ये जो है sin x over x, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया कि sin x over x जो है वन से कम है और tan x over x जो है वन से ज्यादा है। ये चीज हो गई आपकी बात। लेकिन जब x टेंडिंग टू जीरो होगा तो होगा क्या, ये इनके दोनों के आंसर जो है इक्वली आ जाएंगे, ये वन के बराबर हो जाएंगे बिल्कुल टेंडिंग टू की सिचुएशन में, ठीक है। तो इसीलिए ये जो हमारी जो Limits आई थी ऊपर वो इसीलिए आ रही थी tan x over x is equal to one और sin x over x is equal to one, क्योंकि हम तो नेबरहुड में बात कर रहे होते हैं ना। ये तुम्हें इसलिए दिखा रहा हूं कि कभी-कभी ऐसी चीज फंस सकती है आपको कि अच्छा ये क्या हो रहा है, ठीक है। तब आपके दिमाग में एक पिक्चर रहेगी कि अच्छा हाँ ये चीज थी, ऑल्दो ये इनकी दोनों की वैल्यू कम आ रही थी, लेकिन अगर हम जीरो के राइट में देखें एग्जैक्टली बिल्कुल पास में, तो हमारा ये वैल्यू में और इस वैल्यू में बहुत बहुत छोटा छोटा सा एक डिफरेंस होता है, और ये आप थोड़ा सा दिमाग में रखना भाई, ठीक है। तो एक ये लिखा मैंने ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के अंदर मैंने लिखा limit x tending to zero sine x over x, क्या वैल्यू आएगी इसकी बताएं जरा जल्दी से मुझे। हाँ जी भाई, इस चीज की वैल्यू कितनी होती है, अभी देखी हमने वन, और ग्रेटेस्ट इंटीजर वन, तो उसका आंसर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। पीछे वाले ग्राफ पे मत दिमाग लगाओ भाई, तुम तो ये देखो इस लिमिट की वैल्यू क्या लिखाई तुम्हें, इसकी वैल्यू तो वन होती है ना, और उस वन के बाहर ग्रेटेस्ट इंटीजर है, तो ये तो एग्जैक्ट ही वन निकाल के दे रहा है वो, और वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर वन ही होगा, है ना। समझ में आ गई बात? हाँ जी, वो समझ में आ गई। तो अब ये बताओ, अब क्या है, पहले greatest integer of sine x upon x है और फिर लिमिट लगी हुई है। अरे भाई अभी देखो, अब देखो पिछले वाले ग्राफ को सोचो, ठीक है। पिछले वाला ग्राफ में क्या था कि टेक्निकली इस चीज की वैल्यू वन से बहुत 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 कम थी, बहुत ही छोटी सी वैल्यू है ना, ठीक है, यानी कि zero point nine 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 कुछ ऐसा चला होगा। तो जीरो वन से कम है तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर लोगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, और लिमिट लगी हुई है एक्सटेंडिंग टू जीरो, तो आंसर वैसे ही जीरो आ गया जी। अच्छा, तो फिर अब इसी बात पे फिर एक और बता दो फिर हम, limit x tending to zero greatest integer of tan x over x, इसका आंसर बताओ फिर अब। अब देखो, अब उस ग्राफ के हिसाब से टेक्निकली ये जो है tan x over x one से जरा सा ज्यादा, यानी कि one point zero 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 one type का कुछ और भी जीरो लगा सकते हो, मतलब तुम कुछ ऐसा सा सिस्टम है, तो वन से जरा सा ज्यादा है तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होता है, उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर वन होता है, और लिमिट यही लगी है तो आंसर, सॉरी ये लिमिट एक्सटेंडिंग टू एक्स तो रहा ही नहीं ना बेसिकली अब, तो ये इसका आंसर आ गया one. Now this is your question, limit x tending to infinity x into sine one over x. देखो क्या है, limit x tending to infinity है और इसको मैं फिर ऐसे लिख सकता हूं साइन वन ओवर एक्स और इसको भी वन ओवर एक्स लिख सकता हूं, ठीक। अच्छा, जब x tending to infinity होगा तो one over x tending to zero होगा, ठीक है। तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास, इसकी वैल्यू वन आ जाएगी। और नहीं समझ में आए तो आप एक काम करो, one x is equal to y रख लो, तो आपके पास सिचुएशन क्या आ जाएगी, अगर one up x is equal to y होगा तो इसका मतलब जब x tending to infinity होगा तो y tending to zero हो जाएगा, तो आपका क्वेश्चन क्या बन जाएगा, limit y tending to zero, और ये हो गया sine y over y, तो इसकी वैल्यू वन ही होती है। इस वे में इसकी वैल्यू आप निकाल सकते हैं। चलिए जी, ये क्वेश्चन है आपके सामने, limit x tending to zero one minus cos x upon x square, इसकी वैल्यू जरा आप मुझे बताएँ। तो क्या आ जाएगा, LHOSPITAL लगाएँगे तो limit x tending to zero, one का हो गया जीरो डिफरेंशिएशन, कॉस एक्स का होता है माइनस साइन एक्स और एक्स स्क्वायर का टू एक्स। तो अब आपके पास जो सिचुएशन आ गई वो ये आ गई, एक्स टेंडिंग टू जीरो, ये हो गया sine x over two x. अब भैया इसकी लिमिट तो आपको पता ही है, साइन एक्स ओवर एक्स क्या होता है, ये तो वन होता है, और इसका मतलब जो आपका आंसर आ गया वो हाफ आ गया भाई। और मैं अभी आपको बता दूँ, ये चीज इतनी ज्यादा यूज होने वाली है ना कि ये आपको रटी होनी चाहिए। मैं अभी बोल रहा हूं, बाद में मत बोलना कि बताया नहीं था, इतना ज्यादा यूज होता है ये चीज। मतलब कई क्वेश्चन अगर आपको ये याद है तो आप तुरंत ही कर पाओगे, वहां पे आपके पास इतना वक्त नहीं होगा कि ये सब करते रहें। ठीक है जी, तो इसको रट्टा मार लेना बिल्कुल हर वक्त, सोते जाते जैसे पाइथागोरस याद है ना, ऐसे ये याद होना चाहिए तुम्हें। चलो फिर अब जरा इसकी वैल्यू बता दो, limit x tending to zero one minus cos x cube divided by x to the power six, बताओ जल्दी से। अच्छा कुछ समझ में नहीं आ रहा तो एक काम करो, ये जो x क्यूब है ना इसको थोड़ा सा y रख के देख लो, ठीक है। तो क्या होगा, जब x टेंडिंग टू जीरो होगा तो y भी टेंडिंग टू जीरो होगा, तो आपका क्वेश्चन क्या बनने वाला है वैसे, limit y tending to zero one minus cos y divided by y square, इसकी वैल्यू तो क्या थी बताओ जल्दी। अच्छा तुम इसको ऐसे भी सोच सकते थे ना भाई, one minus cos x cube था और यहां पे भी एक्स क्यूब का स्क्वायर, तो ये बिल्कुल आ गई ना वही form, one minus cos x over x square, सीधे सीधे वो भी वैल्यू वहां से भी वन बाई हाफ दिख रही थी तुम्हें, ठीक है भाई।
One minus cos x over sin x and limit is x tending to zero. ठीक, अब करना क्या है, सबसे पहले तो भैया ये जो डिनोमिनेटर में sin x दिख रहा है ना, इसका कुछ कुछ इंतजाम कर डालो, ठीक है। तो इसका इंतजाम करने का मतलब ये है कि sin x के साथ तुम्हें क्या पसंद होता है, वन अपॉन एक्स होना चाहिए उसके यानी के नीचे, है ना, sin x के नीचे जो है वन अपॉन एक्स होना चाहिए, होना चाहिए तो बना देते हैं भाई। तो ये sin x over x, अब ये था नहीं x, जबरदस्ती लाए थे अपन, तो ये हो गया जी x। अब आपको मैंने पहले भी बताया था कि अगर मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन में हो और कुछ फाइनाइट बन रहा हो तो उसको सबसे पहले भगा दो। तो यानी कि ये sin x over x when x tending to zero होता है वन, तो ये भग गया, यानी कि वन आ गया इसकी जगह। तो अब हमारा जो क्वेश्चन बन गया वो कुछ ऐसा बन गया, one minus cos x over x। अब जरा इसकी जल्दी वैल्यू बता दो। हद हो गई, मतलब किसी ने नहीं बताई, क्योंकि अगर, अगर तुम में से किसी ने मुझे x वन बाई टू बोल दिया होता ना तो मैं पिटाई करने वाला था तुम्हारी। तो क्या होगा, limit x tending to zero, अब इसको तुम्हारे को जो लिमिट पता है वो है one minus cos x upon x square, वो है नहीं तो बनाते हैं। तो ये एक एक्स बनाया एक्स स्क्वायर के लिए, ये था नहीं तो उठा के यहाँ पे वैल्यू रख दी, एक्स वहां पे रख दिया। अब क्या हुआ, ये जो चीज है इसकी वैल्यू अब तुम्हें पता है, इसकी वैल्यू कितनी होती है, हाफ। तो limit x tending to zero, ये हो गया हाफ और ये बचा एक्स, वैल्यू रखते ही आंसर आ गया जीरो। ठीक है भाई, ये आप सब समझ लो, हम इसको ऑफ कोर्स LHOSPITAL लगा के कर सकते थे, लेकिन आप फंस कहां पे जाओगे कि अगर आपने इस टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं की तो जब आपके कंपटीशन में ये पार्ट ऑफ किसी क्वेश्चन का बन के आएंगे ना तो वहां आप फंसना शुरू हो जाओगे। तो इसलिए मैं जानबूझ के अभी यहाँ पे LHOSPITAL नहीं लगवा रहा, ठीक है, जहां जरूरत होगी वहां लगवाऊंगा, टेंशन मत लेना बिल्कुल भी। चलिए जी, जरा ये बताइए, limit x tending to zero sine eight x over cot three x. हाँ ये भाई मल्टीप्लिकेशन में है। देखो भाई कॉट एक्स का हमने कुछ सीखा नहीं, टेन एक्स में बदल देते हैं। तो यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन बनने वाला है वो क्या हो जाएगा, x tending to zero sine eight x और ये हो गया one upon ten three x. अब आपको ये पता है कि साइन और कॉस, साइन और टेन को क्या-क्या मिलना चाहिए कि वो अच्छी सी लिमिट दे दें, है ना, क्या-क्या दिया जाए तो दे देते हैं भाई। तो इसको चाहिए साइन एट एक्स को चाहिए अपॉन एट एक्स, ठीक है, था नहीं, उठा के मल्टीप्लाई कर दिया। ऐसे ही इस ten x, ten three x को चाहिए थ्री एक्स, इसको भी दे दिया। तो जब हम अलग-अलग लिमिट अप्लाई कर देंगे तो ये और ये, मतलब ये नीचे वाला, ये क्या देगा, वन दे देगा। तो अब जो आपके पास बचेगा वो बचेगा limit x tending to zero eight x over three x. ये एक्स से एक्स वैसे ही कैंसिल हो गए। तो अब आपके पास आंसर क्या आ गया, ऑफ कोर्स एट बाई थ्री। और अब कुछ दिनों बाद ये सीधे सीधे आंसर देखने की आदत पड़ जानी चाहिए आपको कि अच्छा ये sine eight x upon tan three x लिखा है तो हम क्या करें, जैसे कि ये लिखा हो sine eight x over tan three x लिखा हो तो एक्स से एक्स काट दो, साइन से टेन काट दो, आंसर एट बाई थ्री, है ना। ऐसे ऐसे देखने की कोशिश सीखनी शुरू कर देना कि अच्छा भाई क्यों कंपटीशन में इतना सब मौका तो मिलेगा नहीं तुम्हें करने का। ये सच्ची में मत कर देना, दिमाग दिमाग में करना, वहाँ पता लगा बोर्ड में भी करी है कि अरे हमारे सर ने तो बताया था ऐसे ऐसे कर डालो, तो हमने कर दिया, डिफरेंशिएबिलिटी या अभी कंटिन्यूटी, ये तो लिमिट तो आएगी नहीं वहाँ, पता लगा काटा नहीं, नहीं हमारे सर ने कहा था इसे काट दो, आंसर आ जाता है। ये हरकतें वहाँ मत कर देना, ये कंपटीशन के लिए बता रहा हूँ बस। चलो जी ये क्वेश्चन और करो। Limit x tending to zero one minus cos five x over three x square. जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या है। <coughs> देखो भाई ये तुम्हें पता है limit x tending to zero one minus cos x over x square होती है हाफ, ठीक है। अब यहाँ पे एक्स की जगह है फाइव एक्स, तो limit x tending to zero one minus cos five x है, तो इसको चाहिए क्या, फाइव एक्स का होल स्क्वायर, वो तुम्हारे पास है नहीं, तो वो लगा दिया फाइव एक्स का होल स्क्वायर ऊपर, और ये थ्री अपॉन एक्स स्क्वायर यही रखा हुआ है तुम्हारे लिए खास, इसको छेड़ा ही नहीं मैंने। ऑल्दो मैं इसका एक्स स्क्वायर भी यूज कर सकता था, पर तुम्हें दिखाने के लिए कि ये नहीं हो रखता है तो इसलिए कर दिया। ठीक है भाई, आई खोपड़ी में समझ। तो अब देखो जरा, तो ये वाला जो पार्ट है इसने क्या दिया तुम्हें, x टेंडिंग टू जीरो, ये तो हो गया तुम्हारा हाफ, तो यहां से तो हाफ आ गया। अब तुम्हारे पास ऊपर क्या बचा, twenty five x square over three x square, ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, आंसर आ गया ट्वेंटी फाइव बाई सिक्स। ठीक, तो चलो बच्चा समझ के माफ किया तुम्हें, बाय बाय, मिलते हैं फिर अगली बार।